भाईयों, हम आपको यकीन दिलाते हैं कि आप लोगों का जो भी नुकसान हुआ है, उसके लिए हम रुव अबजब अठवाएंगे हम आपको यकीन दिलाना चाहते हैं कि हम यहाँ आपके बीच में आपकी हर समस्या का हल लेकर आएं मालिक, मालिक, पहले बैल की गर्दन में जो अन हल फसा है उन निकाल दीजिये, समस्या का हल बाद में निकालिएगा हल बैलों की गर्दन में क्या कर रहा है? बैल ही तो हल चलाता है मालिक ओ, बैल हल चलाता है तो किसान क्या करता है? किसान फसल उगाता है किसान फसल उगाता है भाईयों, हम आपसे वाइदा करते हैं अगर अगले साल हमारी सरकार आई तो किसी भी किसान को फसल उगाने की जरूद ही नहीं पड़ेगी अरे मालिक, किसान फसल नहीं उगाएगा तो खाएगा का खाना? क्या हुगा? किसान खाना नहीं खाता कै? मालिक, किसान पहले फसल उगाता है, तब खाता है और पहले उगाता है, फिर खाता है तुम क्या उगाता है? कपास कपास, very good बतलब किसान कपास खाता है? अरे नहीं मालिक, कपास का कुर्टा बनता है कुर्टा बनता है, बतलब तुम कुर्टा हुगाते हो मालिक, हम किसान है, हम अहे फसाल हुगाते है हम अहे कुर्टा भी हुगाते है, जमीन में कितनी जमीन है तुमारे पास? चोटा-चोटा तुकड़ा में कई सा रहा है एक तुकड़ा कितना बड़ा होता है? वेरे जाते हैं, साम को जाते हैं, कई बार आते जाते ही रहते हैं, मालिक, मालिक, हमारे लिए पईदावार बड़ी समस्या है, पईदावार समस्या है, कितने बच्चे हैं तुम्हारे, छेट रूप, छेट हो बच्चे और पईदावार समस्या है, हम जमीन से पईदावार की बात कर रहे हैं जमीन से बच्चे परोगे तो भसल का उगाओगे जमीन से जुड़ी कौनों बात जानते हैं आप हाँ हमारे बहुत सारे रिष्टेयार जमीन से जुड़े हुए है मालिक उसको जमीन से जुड़ना नहीं मट्टी पलीद होना कहते हैं हम pseudo पवाँ बड़ी समट्या है जासमजी है पिल गचा किसान के आपके पास एक जड़ा बैल है बैल वरी गोड वेरी गूर कितना दूध देते हैं reliable गणिर भाल टाहां चलापर चलाता है तो किसान क्या करता है किसान आत्मात्य करता है कर दो कर लिव